किसी भी email का reply करने से पहले इन 5 बातों का ध्यान रखिए अगर email thread में multiple stakeholders involved है या फिर sender ने mail करते समय और भी लोगों को CC में रखा है तो you must use reply all एक ही subject line के नीचे आ रहे multiple messages को बोला जाता है thread अगर किसी एक topic का discussion चल रहा है माल लीजिए 3rd June को आने वाले LLA के scam video के thumbnail ideas का discussion इस thread में चल रहा है तो आपके पास कोई नया idea हो तो इसी thread में reply करिए नया thread मत बनाईए ताकि reader को context पता चल सके अगर आप email thread में किसी को add कर रहे हो या हटा रहे हो तो किसी इस तरह का symbol डालिए और लेखिए adding mandeep my co founder for script discussion या फिर removing vedangy thanks for the introduction मूझ से निकले वे शब्त वापिस नहीं आ सकते लेकिन email से निकलावा mail ज़रूर वापिस आ सकता है अगर आप settings में जाकर undo send को set कर देंगे 30 seconds तक तो किसी भी गलती से जा चुके mail को आप इस तरह से retract कर सकते हैं अगर किसी mail को आपको forward करना है लेकिन उसकी subject line इस तरह की नहीं भेजनी है या फिर उस thread में जो बाकी का conversation हो रहा है वो भी forward नहीं करना है तो यहाँ पर आपको option मिलेगा edit subject का जिस पर जाकर आप editing करने के बाद इस mail को forward कर सकते हैं अगर अभी तक आपने मंदीब की cold email strategy वाली वीडियो नहीं देखी है तो उसका link आपको पिंट comment मिल जाएगा